बिहार S.S.C. में 2000 से अधिक पदों पर भरतियां सना तक पास कर सकते हैं आवे दिन अगर आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं और काफी समय से एक बहतर मौकी की तलाश में हैं तो आपके लिए वह मौका सामने आया है बिहार करमचारी चैन आयोग B.S.S.C. नेतरितिये इस्तनानत स्तरिये सयुक्त प्रतियोगी परिक्चा के तहत हजारों पदों पर भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया इसके तहत सचिवाली सहायत समीत बुभिन पदों पर भरतिया निकाली है जो भी इस भरति में शामिल होना चाहते हैं वो बिहार करमचारी चैन आयोग अधिकारिक वेबसाइट bssc.bihar.government.in पर जाकर इस भरति के लिए जारी किये गया नोटिफिकेशन को चेक और डाउनलोड कर सकते हैं जो भी योग और इक्चुक उमिद्वार इस भरति में शामिल होना चाहते हैं तो वो अपना आवेदन bssc की अधिकारिक वेबसाइट पर जाकर 14 अप्रिल 2022 तक कर सकेंगे आयोग ने आवेदन की आखरी तारीक 17 मई 2022 को निर्धारिक की है चुकि इस भरति में लाखों की श्रंक्या में आवेदन प्राप्त होनी की अंदाजा है इसलिए एक्चुक उमिद्वार आखरी तारीक से पहले ही अपना आवेदन पूरा कर ले ताकि अधिकारिक वेबसाइट पर आने वाली किसी भी तकनीकी समस्या से बचा जा सके बिहार करमचारी चहन आयोग द्वारा जाड़ी की गई भरति के माधियम से कुल 2080 पदों पर आयोग उमिद्वारों का चछन किया जाएगा इस भरती के माध्यम से चाईनी तो मिद्वारों की सचीवाले सहायक, योजना सहायक, मलेरिया इंस्पेक्टर, डेटा इंट्री ओपरेटर ग्रेट सी और ओडिटर आधी के पदो पर नियुक्ती दी जाएगी इस भरती के लिए आवेदन करने वाले उमिद्वारों के पास में ग्राजवेट की डिग्री होनी चाहिए आवेदे को कि आईउ सीमा नियुनतन तापमनी किस वर्ड्स और अधिक्तम 27 वर्ड्स होनी चाहिए आड़िक्सक्त वर्ग के उमिद्वारों को निया मनुशार अधिक्तम आईउ सीमा में छूट दी जाएगी समाने वर्ग के उमिद्वारों को इस भरती के लिए 540 रुपई आवेदन चुलक जमा करने होंगे वहीं सी एस्टि और दिव्यांग उमिद्वारों के लिए आवेदन चुलक 135 रुपई है अधिकारिक जानकारी के रिए उमिद्वार अधिकारिक वेबसाइट पर उपलग नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं उमिद्वार नीचे दिये गए आशान से दिसान निर्देश का पालन करके भरती के नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं सबसे पहले उमीद्वार अधिकारी को वेबसाइट bsscbihar.government.n पर जाए अब होम पेज पर दिखाई दे रहे सम्बंदित भरती से जुरे नोटिफिकेशन के लिंक पर क्लिक करें अब नोटिफिकेशन एक PDF के रूप में आपकी स्क्रिन पर प्रदर्शित हो जाएगा इसे चेक करके डाउनलोड कर ले और आगे की जरूरत के रिए इसका प्रेंट भी निकाल ले